हेलो फ्रेंड्स, हम आज आपके साथ खीर की स्पेशल रेसिपी शेयर करने वाले हैं। ये बहुत ही स्पेशल बनने वाली खीर है। ये उड़ीसा की फ़ेमस शादियों में बनने वाला खीर है। तो ये हमने देसी घी डाला है अपनी पेन में। अब हम इसमें चीनी डाल रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, खीर में जितनी चीनी लगेगी उसका सिर्फ हाफ से भी कम चीनी आपको यूज़ करना है। इससे हम कैरमल बनाएंगे। ये कैरमल वाली खीर है। ये उड़ीसा में शादी ब्याहों में ज़रूर बनता है ये खीर। तो फ्रेंड्स, आप इसकी जल्दी जल्दी इंग्रेडिएंट्स और सारे रेसिपी को नोट्स कीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको हम चलाते रहेंगे चलाते रहेंगे, बिल्कुल लो फ्लेम में, बिल्कुल भी लो फ्लेम में इसको चलाते रहना है। अगर आप इसको नहीं चलाएंगे तो ये जल जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, ये पूरा पिघल गया है, कैरमल हो गया है, इसका कलर भी आ गया है। इसको चलाते रहेंगे हम इस तरह। अगर ये थोड़ा सा भी ज़्यादा हो जाएगा, पक जाएगा, तो हमारा जो खीर है वो कड़वा हो जाएगा। तो हमें बस इसको ध्यान देना है। हम इसमें दूध डाल रहे हैं। हम आधा दूध डालेंगे। ये दूध मैंने उबाल के रखा हुआ था, जो मैं इसमें डाल रही हूँ। दूध में मैंने थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दिया था पहले से ही। दूध के साथ मैंने पानी ऐड किया था, थोड़ा सा पानी ऐड किया था। जब हम इसमें दूध डालेंगे तो वो जो कैरेमल है वो नीचे चिपका हुआ रहेगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये चावल है, ये बासमती चावल है। इसे मैंने धो के रखा हुआ था पहले से। आप चाहे तो इसे मिक्सर में ग्राइंड भी कर सकते हैं दरदरा। मैं इसी तरह डाल रही हूँ। अब हम इसे खूब पकाएंगे, चलाएंगे। इसी तरह चलाते रहना है और जो बाकी दूध है उसे भी हम डाल देंगे इसमें और अच्छे से मिला लेंगे ताकि जो नीचे कैरेमल है वो पूरा निकल जाए। और अब इसे हम आधा ढक के उबाल आने के लिए वेट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसमें उबाल आ गया है तो मैंने ढक्कन हटा लिया। अब इसे चलाऊंगी, चावल को कुक होने दूंगी। अब इसमें इसमें मखाने डाल रही हूँ जो मैंने क्रश करके रखा हुआ था पहले से। फिर इसी में आपको ड्राई फ्रूट्स भी डालना है, पर मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि हमारे घर में बच्चों को पसंद नहीं है खीर में ड्राई फ्रूट्स। देखिए फ्रेंड्स, ये चावल इतना बन गया है, हाफ फिफ्टी परसेंट चावल पक गया है। अब इसमें से पानी डालूंगी। देखिए फ्रेंड्स, मैंने पानी ऐड नहीं किया था, दूध के साथ ही पानी मिलाया था। अब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ क्योंकि चावल अभी फिफ्टी परसेंट ही कुक हुआ है, अभी फिफ्टी परसेंट कुक होना बाकी है।
अभी मैं इसे 10 से 15 मिनट तक पकाऊँगी। इसी तरह चावल को पूरा पकने दूँगी। देखिए इसमें पूरा उबाल आ रहा है, चावल भी काफ़ी पक गया है। अब मैं जो बाकी का चीनी बचा हुआ है इसमें ऐड करूँगी, इसे मिलाऊँगी। चीनी डालने के बाद इसका कलर और अच्छा आता है। देखिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल वाइट खीर नहीं होती, इसका क्रीम कलर होता है। इसका कलर की वजह से कैरमल खीर की पहचान होती है। इसका कलर बहुत अच्छा होता है। जब मैंने पहली बार इसे बनाया था और अपने फ्रेंड्स को खिलाया था तो उन्होंने कहा ये क्या गुड़ की खीर है? बट ये गुड़ की खीर नहीं है, गुड़ की खीर में ऐसे ही कलर आता है। देखिए फ्रेंड्स, अब हमारा पूरा खीर पक चुका है। अब हम इसे बंद कर देंगे। और ये मैं आपके साथ स्पेशल, अब मैं आपके साथ स्पेशल ट्रिक यूज़ कर बता रही हूँ आपको। ये मैंने देसी घी लिया है। कभी भी आप खीर बनाएं और ये ट्रिक यूज़ करें तो आपका खीर और भी ज़्यादा मज़ेदार हो बनने वाला है। अब मैं इसमें थोड़ी सी किशमिश डालूँगी। तीन से चार किशमिश आप लीजिए घी में, और कुटी हुई इलायची। इससे खीर का अलग ही फ्लेवर आता है। खीर बहुत बढ़िया लगता है ऐसे आप तड़का अगर लगाए खीर के ऊपर से तो। अब हम इसमें लगाएंगे तड़का। देखिए फ्रेंड, कितना खूबसूरत कलर आया है इसका, हल्का क्रीम कलर आया है खीर का। अब इसे ढककर रख देंगे ठंडा होने के लिए, उसके बाद इसे सर्व करेंगे। तो देखिए फ्रेंड, बनके तैयार है हमारा कैरमल खीर। चलिए अब हम पूरी बनाते हैं। ये है मैदा, इसमें मैंने नमक और कलौंजी मिलाया है। इसे मैं हल्के गुनगुने पानी से गूंदूंगी, क्योंकि गुनगुने पानी से गूंदने से पूरियाँ बहुत मुलायम होती हैं। इसे खूब अच्छे से गूंद लेना है। अब मैं इसे ऊपर से तेल लगाकर और ढककर तीस मिनट के लिए रख दूंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने पैन चढ़ा दिया, तेल गर्म हो गया, मैंने पेड़े भी बना के रख लिए हैं। अब इसे बेल लूँ मैं। देखिए पूरियाँ बेल गई हैं। अब मैं इसे फ्राई करूँगी। एक एक करके सारे पूरियों को तलना है। देखिए कितनी फूली फूली सी पूरी हो रही है, क्योंकि हमने तीस मिनट के लिए आटे को रख दिया था गूंथ के। ये देखिए पूरी हो गई हमारी। अब हम दूसरी भी इसी तरह फ्राई कर लेंगे।
बहुत बढ़िया होने वाली है पूरी। आप इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके हमें बताइएगा ज़रूर कि आपको कैसी लगी हमारी खीर पूरी की रेसिपी। फ्रेंड, आज rajjab फातेहा था कुंडा का, तो मैंने खीर पूरी बनाया था, तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। ये बन के तैयार है खीर पूरी, टेस्टी और यमी।